बीएस एजुकेशनल महा विद्याले लखनव विश्य विद्याले से समबध छात्र छात्राओं के लिए उत्क्रष्ट शिक्षर संस्थान बीए, एमे, बीकॉम, एम्बीए वा अने कोर्सेस के लिए आज ही समपर करें मंदिरों में अलग रग देवताओं की पूजा के बारे में तो आपने खूब देखा और सुना होगा लेकिन आई इंडिया आपको एक ऐसे मंदिर के बारे में बताने जा रहा है जहां मेढ़क की पूजा स्रधालू करते हैं यानि कि यहां शिवजी मेढ़क की पीट पर विराजमान है या अनुखा मंदिर यूपी के जंपल लखीमपुर खीरी के कजबा ओयल में इस्थित हैं माना जाता है कि यह देश का एक मात्र ऐसा मंदिर है जहां मेढ़क की पूजा की जाती है बताया जाता है कि यह जगा पहले सयो संप्रदाय का प्रमुक केंद्र थी, यहां के शाशक भगवान शीव के उपासक थे, इस कजबे के बीच माडूग तंत्र परही या प्राचीन शीव मंदिर है, इस अनुखी मंदिर का निर्माण चाहमान वंश के राजा बक्ष शिंग ने करवाया था, बताते हैं कि यह चेत 11 सदी से 19 सदी तक चाहमान शासकों के अधीन रहा, इस मंदिर की वास्तु परिकल्पना कपिला के एक महान तंत्रिक ने की थी, तंत्रवात पर आधारित इस मंदिर की वास्तु समर्चना अपनी विशेश शैली के कारण मरता है ही, इसके अलावा धीपावली वाब महाशिवरात्य पर भी भक्तों की भारी भीड़ देखने को मिलती है, आइंडिया मेधक मंदिर से जुड़ी और भी कई रोचक जानकारियां आप तक पहुँचाएगा, आइए पहले सुन लेते हैं मंदिर आने वाले श्रद्ध इसलिए यह बंदिर अलोकित है, और इस मंदिर का निर्मार कराया था हमारे यहां की बलब वरसात पर हो और दूसरा की यह यह वाला आपदा से बचाता है, इस मंदिर की खासिया दिये है, यह विल्कुल मंदूक तंद्धिया लाई था, सबसे पहले आपको मेठक बिलेगा उसके उपर जो है तमल आसन और फिर उसके बाद में स्टार है, तारफ उसके उपर यह पूरा मंदूक पर और जम्भू उपर इस्थापित है, यह से मंदिर की स्थापना बत्स निर कराई थी, और यह जो सिविलिंग है, अद्भूद है, यह दिन में कहते हैं कि कई बार र में मिलेंगे, और कहीं भी आपको पूरे देश करिके मंदिरों में नंदी जी आपको खड़ी वस्ता में नहीं मिलेंगे, यह मंदर की बहुत महिमा है, और यहां पर सावन में तो अधी वीड होती, अब तो बाहरी लोग भी जब से हमारा आनलाइन हो गया है, इंटरनेट मंदिर की एक और भी विशेष्टा है कि यहां नंदी की मूर्ति खड़ी मुद्रा में है, जबकि अधिकतर शिवालेयों में नंदी की मूर्तियां बैठी मुद्रा में ही देखी जाती है, बताया जाता है कि मंदिर का छत्र भी सूर की रोश्मी के साथ पहले घूमता था, लेकिन अववा सतिग्रस्थ हो गया है, जिससे यह चमतकार शद्धालू यहां आकर भी नहीं देख पा रहे हैं, इसके अलावा एक विशेष्टा याबी है कि यहां का जो कुवा है उस कुवे में, जमीन तल से उपर जो पानी रहता है, वह जमीन तल पर ही मिलता है, मंदि प्रस्तोगी की ग्राउंड जीरो से या खास रिपोर्ट। मेढ़क पर पूरा मंदिर बना हुआ है, आपको बता दें, यह इस्थान ओयल पढ़ता है, जो सीतापुर से लगभग 30 किलो मीटर और लखीम पूर से लगभग 13 किलो मीटर है, मध्य में यह पढ़ता है, ओयल कस्वा बोले जाता है, यहां नगरपन चायद भी है, आपको मेला और अनोखा मंदिर है, आपको बता दें, जो यह छेतर है, वैल छेतर, यह सेव संपरदाय का प्रमुख केंदर रहा है, और इनके जो सासक हुआ करते थे, वो सिव के उपासक थे, आपको बताएं कि इस मंदिर का निर्मार गेरुही सताबदी से और उन्निस्वी सताब मंदिर की वास्ट परिकलपना जो है, वो कपिला के एक महान तांत्रिक ने की थी, यह तंत्र विधा पर आधारित मंदिर है, क्योंकि आपको बता दें, कि यहां पर बहुत कम देखने के मिलता है, कि यहां पर मेढ़क की पूजा होती है, मेढ़क के उपर पूरा मंदिर बन बता दें, कि यह मंदूग तंत्र पर आधारित मंदिर है, और यह भी बता दें, कि आपको कि इसका निर्माड बहुत समय पूरु किया गया था, आपको बताएं कि इस निर्माड के पीछे लोग बताते हैं, यह मंसा रही है, कि जो भी यहां पर प्राग्दिक आपदाएं आती थी, सूखा है, बाढ़ है, इसको बचाने के लिए तंत्र पिद्या के आधार पर इस मंदिर का निर्माड कराया गया, आपको यह भी बताएं कि इस मंदिर में कई अनोखी चीजे हैं, आपको बताएं कहीं भी आपको जो नंदी जी हैं, वो आपको कहीं भी खड़े मिलता है कि नंदी जी या तो मंदिर के अंदर बैठे हुए है या नंदी जी बाहर मंदिर के बैठे हुए है और ये एक ऐसा मंदिर है जहां पर नंदी जी जो है खड़े हुए है और नर्मदेश्वर महादेव जी का ये मंदिर है साथ ही आपको ये भी बताएं कि यहां पर जो आकरतियां उकेरी गई हैं आप देख सकते हैं कि जो आकरतियां उकेरी गई हैं वो जो है सव साधना से सम्मंधित आकरतियां हैं जिससे पूर्टिया लगता है कि ये मंदिर जो है तंत्र साधना के लिए बनाया गया और जो है लोगों के कल्याण के लिए जैसा कि आपको बताएं यहां इतिहासकार बताते हैं कि प्राक्रदिक आपदाओं से बचाने के लिए राजा बख सिंग ने इसका निर्माण कराया था और आपको यह भी बताएं कि इस मंदिर में सावन में बहुत से सद्धाल आते हैं महाशिवरात्र पर बहुत से आयोजन होते हैं साथ ही दीपावली पर भी विसेश जो है पूजन अर्चन होता है तो आप देख रहे थे आई इंडिया आई इंडिया ने आपको दिखाया कि जहां मेढ़क की पूजा होती है यह एक अनोखा मंदिर है यह सीता पुर लकीमपुर के बीच में वैल कस्वे में इस्थित है आप जो ह देखते रहे आई इंडिया नोख रस्तोगी की रिपोर्ट यह झाल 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 झाल